हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो? आई थिंक आप लोग अच्छे ही हो। चलिए, इसका पहले मैं FutureContinuousTense का तीनों फॉर्म लेके विस्तारित मैं आप लोग का सामने आलोचना किया हूं, डिस्कस किया हूं, आप लोग को सिखाया हूं। आज वही FutureContinuousTense का हम लोग थोड़ा प्रैक्टिस कर लेते हैं। देखिए, वीपी आपका तीनों फॉर्म का दिया हुआ है। Practice of FutureContinuousTense। VP number 1, पहले सब्जेक्ट, सब्जेक्ट आई और वी, मतलब मैं और हम लोग होने से शैल होता है। मैं और हम लोग छोड़ के दूसरा जो भी कोई सब्जेक्ट होना क्यों, सबका साथ में विल होता है। उसका बाद बी, उसका बाद में वर्ब का प्लस में आईएनजी, उसका बाद में ऑब्जेक्ट। ये हुआ आपका अफर्मेटिव सेंटेंस, मतलब हाँ वाचक वाक्य। दो नंबर नेगेटिव सेंटेंस, मतलब ना वाचक वाक्य। पहले सब्जेक्ट, उसका बाद आई वी के साथ आपका शैल, आई आई वी को छोड़ के दूसरा कोई भी होने से विल, उसका बाद नॉट, उसका बाद बी, उसका बाद वर्ब प्लस आईएनजी, उसका बाद ऑब्जेक्ट। ये हुआ आपका नेगेटिव सेंटेंस का VP number 2। VP number 3 मतलब प्रश्नवाचक वाक्य, मतलब इंट्रोगेटिव सेंटेंस। देखिए, सब्जेक्ट यदि आई वी होता है तो पहले शैल बैठता है, आई वी को छोड़ के दूसरा कोई भी चीज होने से पहले विल बैठता है, उसका बाद आता है सब्जेक्ट, उसका बाद बी, उसका बाद वर्ब, वर्ब का साथ में आईएनजी, उसका बाद ऑब्जेक्ट। ये हुआ आपका तीनों फॉर्म, मतलब FutureContinuousTense का आपका अफर्मेटिव सेंटेंस मतलब हाँ वाचक वाक्य का वीपी, दो नंबर हुआ नेगेटिव सेंटेंस मतलब ना वाचक वाक्य का वीपी, और तीन नंबर हुआ आपका इंट्रोगेटिव सेंटेंस मतलब प्रश्नवाचक वाक्य का वीपी। देखिए, देख लिए, हाँ, नोट कर लीजिएगा, ठीक से लिख के रखिएगा। ओके, तो चलिए अभी प्रैक्टिस करते हैं। तो मैं घर जाता रहूंगा। हाँ, एक चीज मैं और भी आप लोगों को बोल रहा हूं, जाता रहूंगा, खाता रहूंगा, पीता रहूंगा, देखता रहूंगा, सोता रहूंगा, पढ़ता रहूंगा, या जाते रहेंगे, खाते रहेंगे, पीते रहेंगे, देखते रहेंगे, सोते रहेंगे, सीखते रहेंगे, पढ़ते रहेंगे, जाते रहोगे, खाते रहोगे, देखते रहोगे, पढ़ते रहोगे, सीखते रहोगे, चलते रहोगे, सोते रहोगे, आप लिखते रहोगे, ये सब यदि होता है, भाव का फॉर्म यदि हिंदी में ऐसा होता है, मतलब क्रिया का फॉर्म, तो समझ लीजिएगा यह है आपका हिंदी में, मतलब पहचानिएगा, वो हुआ FutureContinuousTense। तो समझ गए। अब देखिए, मैं घर जाता रहूंगा, सब्जेक्ट हुआ आपका आई, आई, आई होने से जानते हैं आप लोग, पहले शैल, उसके बाद बी, जाना अंग्रेजी भार हुआ गो, तो गो का साथ में आईएनजी को जोड़ दिए, गोइंग कहां पर, टू हाउस।
तो I shall be going to house मतलब मैं घर जाता रहूँगा। अब नेगेटिव देखिए, मैं घर नहीं जाता रहूँगा, मैं घर नहीं जाता रहूँगा मतलब नेगेटिव सेंटेंस मतलब नावाचक वाक्य। तो पहले आई आई होने से शैल, उसका बाद नेगेटिव का चलते नॉट, उसका बाद बी, जाना अंग्रेजी गो, साथ में आईएनजी गोइंग टू हाउस। तो मैं घर नहीं जाता रहूँगा, I shall not be going to house. समझ गए नेगेटिव फॉर्म? ओके, अब आइए प्रश्न प्रश्नवाचक वाक्य में। देखिए, मैं क्या घर जाता रहूँगा, ये हुआ आपका इंट्रोगेटिव सेंटेंस मतलब प्रश्नवाचक वाक्य। देखिए, तो मैं क्या मतलब सवाल हुआ, तो इसीलिए पहले आप शैल बैठाई जाइए। तो आई होने से पहले शैल होता है, तो shall I be going to house. तो shall I be going to house, मैं क्या घर जाता रहूँगा, तो ये हुआ आपका प्रश्नवाचक वाक्य। ओके, हम लोग अंग्रेजी सीखते रहेंगे। तो क्या हुआ, हम लोग अंग्रेजी सीखते रहेंगे। देखिए आइए, तो हम लोग अंग्रेजी वी, वी होने से शैल, उसके बाद बी, सीखना अंग्रेजी लर्न, साथ में आईएनजी लर्निंग, क्या सीखते रहेंगे, we shall be learning English, मतलब हम लोग सीखते रहेंगे। क्या सीखते रहेंगे, English. तो we shall be learning English, हम लोग अंग्रेजी सीखते रहेंगे। ये हुआ आपका अफर्मेटिव सेंटेंस मतलब हाँ वाचक वाक्य। हम लोग अंग्रेजी नहीं सीखते रहेंगे मतलब नेगेटिव सेंटेंस मतलब ना वाचक वाक्य। तो we shall not be learning English, तो we shall not be learning English मतलब हम लोग अंग्रेजी नहीं सीखते रहेंगे। तो ये हुआ आपका नेगेटिव सेंटेंस। अब आइए प्रश्नवाचक वाक्य सीखेंगे।
तो हम लोग क्या अंग्रेजी सीखते रहेंगे, ये हुआ आपका सवाल हुआ, मतलब इंटरोगेटिव सेंटेंस, मतलब प्रश्नवाचक वाक्य। देखिए, shall we be learning English, तो shall we be learning English, हम लोग क्या अंग्रेजी सीखते रहेंगे, तो समझ गए। और, और एक चीज भी सीखे आप लोग, आई आर वी मतलब मैं और हम लोग का साथ में शैल होता है। ओके, लड़का सब बॉल खेलता रहेगा, तो द बॉयज, अभी पहले ही मैं बता चुका हूं क्या आई और वी का साथ में शैल भी होता है, बाद बाकी दूसरा का साथ में विल भी, तो इसीलिए द बॉयज विल बी होगा अभी इस जगह पर, विल बी। तो, तो द बॉयज विल बी, खेलना अंग्रेजी प्ले, साथ में अंग्रेजी प्लेइंग द बॉल, तो the boys will be playing the ball मतलब लड़का सब बॉल खेलता रहेगा। लड़का सब बॉल नहीं खेलता रहेगा मतलब नेगेटिव वाक्य, मतलब नेगेटिव सेंटेंस, मतलब नावाचक वाक्य। देखिए, the boys will not be playing the ball, तो, तो हुआ the boys will not be playing the ball, मतलब लड़का सब बॉल नहीं खेलता रहेगा, मतलब आपका इंटर माने नेगेटिव सेंटेंस या नावाचक वाक्य। लड़का सब क्या बॉल खेलता रहेगा, मतलब प्रश्नवाचक वाक्य, मतलब आपका इंटरोगेटिव सेंटेंस। तो पहले विल आएगा, विल द बॉयज, उसका बाद बी प्लेइंग तो will the boys playing the ball, लड़का सब क्या बॉल खेलता रहेगा? तो ये हुआ आपका इंटरोगेटिव सेंटेंस। तुम मुझे बुलाते रहोगे, क्या तुम मुझे बुलाते रहोगे? तो तुम अंग्रेजी यू, यू होने से विल बी, बुलाना अंग्रेजी कॉल, साथ में आईएनजी कॉलिंग, किसे? मुझे। तो you will be calling me मतलब तुम मुझे बुलाते रहोगे। ये हुआ affirmative sentence futurecontinuoustense का। देखिए तुम मुझे नहीं बुलाते रहोगे मतलब नेगेटिव सेंटेंस, तो you will not be calling me, तो you will not be calling me, तुम मुझे नहीं बुलाते रहोगे। तो समझ गया नेगेटिव सेंटेंस। अब हुआ प्रश्नवाचक, तुम क्या मुझे बुलाते रहोगे? विल यू बी, तो will you be calling me, तुम क्या मुझे बुलाते रहोगे? ये हुआ आपका इंटरोगेटिव सेंटेंस। शिक्षक हम लोगों को अंग्रेजी सिखाते रहेंगे। देखिए the teacher, the teacher will be, सिखाना टीच, साथ में आईएनजी टीचिंग, किसको? हम लोगों को, क्या? English. तो the teacher will be teaching us English मतलब शिक्षक हम लोग को अंग्रेजी सिखाते रहेंगे।
शिक्षक हम लोगों को अंग्रेजी नहीं सिखाते रहेंगे। तो शिक्षक हम लोगों को अंग्रेजी नहीं सिखाते रहेंगे। The teacher will not be teaching us तो देखिए, द टीचर, शिक्षक हम लोग को अंग्रेजी नहीं सिखाते रहेंगे। The teacher will not be teaching us English. तो शिक्षक क्या हम लोगों को अंग्रेजी सिखाते रहेंगे? तो will the teacher be teaching us English. तो देखिए, will the teacher be teaching us English, शिक्षक क्या हम लोग को अंग्रेजी सिखाते रहेंगे?
ये हुआ आपका।
ये हुआ आपका futurecontinuoustense का तीनों फॉर्म में प्रैक्टिस हम लोग कर लिए। तो आज का लिए इतना ही। जाने का पहले मैं इतना ही बताना चाहता हूं आप लोगों को, यदि मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। और जो लोग मेरा चैनल में नए हैं और जो लोग अब तक भी सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो लोग, वो सबको मैं यही कहना चाहता हूँ, ज़रूर मेरा चैनल को फॉलो कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। ओके, आज का लिए इतना ही। Okay, thank you. मैं आप लोग को ये सूचित करता हूँ, इन्फॉर्म करता हूँ, मैं ऑफलाइन में पढ़ाता हूँ एकदम सिक्स से लेके ट्वेल्व तक। जो जो स्टूडेंट मेरा पास पढ़ने के इच्छुक हैं तो इस नंबर में कांटेक्ट कर सकते हैं। लिख के रखिए मेरा number. Okay, thank you, good bye.